अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Farha and welcome to my channel food tube with Farha.
Friends, आज मैं आप लोगों के साथ रमज़ान स्पेशल में शेयर करने वाली हूँ चिकन चीज़ी बोटी कबाब की रेसिपी, जो एक बहुत ही लजीज माउथ वाटरिंग रेसिपी है और इफ्तार टाइम के लिए परफेक्ट है। और इसके अलावा भी अगर आपके घर में कोई पार्टी हो या आपके यहाँ कोई गेस्ट आए तो आप इसे स्टार्टर के तौर पे सर्व कर सकते हैं। और यकीन मानिए, जो कोई भी इस कबाब को खाएगा वो आपकी तारीफ़ों के पुल बांधते नहीं थकेगा। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो कबाब बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 500 ग्राम बोनलेस chicken और इसे मैंने 1 इंच के पीसेस में काट लिया है। और फिर मैंने इसे अच्छी तरह से वॉश करके एक छलने में डालकर आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था ताकि इसका सारा पानी ड्रेन आउट हो जाए। अब chicken को मैरिनेट करेंगे हम वाइट विनेगर से। तकरीबन 1 से 1.5 table spoon white vinegar add करेंगे chicken में और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। अब एक दूसरा मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें डालेंगे 150 ग्राम दही। अब ऐड करेंगे हम इसमें कुछ powder spices. 1 teaspoon red chilli powder add करेंगे या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब ऐड करेंगे 1 tablespoon coriander powder. 1 tablespoon ही हम ऐड करेंगे यहाँ पर ज़ीरा पाउडर। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। सॉल्ट ऐड किया है मैंने 1 टीस्पून या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब 1 टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करूँगी मैं। 3 से 4 हरी मिर्च ली थी मैंने, जिसे मैंने इस तरह से कूट लिया है और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ऐड करेंगे 1 tablespoon ginger garlic paste. अब इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। और मैंने इस मिक्सचर में ऐड किया था 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर भी। सॉरी, मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी। अब हमारा ये सेकंड मैरिनेशन भी रेडी है। अब इसमें ऐड करेंगे हम chicken, जिसे हमने पहले विनेगर में मैरिनेट करके रखा हुआ था, और अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। अब आप चाहें तो इसे अभी पका सकते हैं, लेकिन मैं इसे रखूँगी आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए, क्योंकि जितना अच्छा ये मैरिनेट होगा उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। अब लिया है मैंने एक जग भर के पानी और उसमें मैं ये स्टिक्स भिगो कर रख दूँगी कुछ देर के लिए, क्योंकि ये लकड़ी की हैं और एक बार जब ये गीली हो जाएंगी तो ये जलेंगी नहीं। तो अब तकरीबन 30 से 40 मिनट्स हो चुके हैं और chicken अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। तो अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और ये स्टिक्स भी 30 मिनट से पानी में भीगी हुई हैं, इन्हें पानी से बाहर निकालते हैं और ये देखें बिल्कुल रेडी हैं यूज़ करने के लिए। तो अब एक एक करके हम इन chicken पीसेस को स्टिक्स पर लगा लेंगे। ये देखें, इस तरह से स्टिक पर लगाना है हमें chicken पीसेस को, और एक स्टिक पर जितने पीसेस आएँ उतने पीसेस आप लगा लें। तो ये देखिए एक स्टिक हमारी रेडी हो चुकी है और अब हम बाकी की स्टिक्स भी इसी तरह से रेडी कर लेंगे। और ये थर्ड स्टिक भी रेडी हो चुकी है।
और मुझे लगता है कि इतने chicken में मेरी 4 स्टिक्स रेडी हो जाएंगी। तो ये देखें, मैंने यहाँ पर ये 4 स्टिक्स रेडी कर ली हैं। अब मैंने गैस पर एक ग्रिल पैन रखा है गरम करने के लिए। 2 से 3 टीस्पून ऐड करें कुकिंग ऑयल और सारे पैन पर अच्छी तरह से अप्लाई कर दें। और अब हम इसमें रख देंगे chicken स्टिक। एक बार में जितनी स्टिक पैन में आएंगी उतनी स्टिक आप इसमें रख दें। तो अब हम इसे एक साइड से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे और ये जो बचा हुआ मिक्सचर था वो इसी पर हम ऊपर से इस तरह लगा देंगे और उसके बाद हम चेंज करेंगे इसकी साइड। ये देखें कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है इस पर। और इसी तरह से हमें इसकी साइड चेंज करते हुए इसे कुक करना है और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर हमें इसे नहीं पकाना है। अगर हाई फ्लेम पर इसे कुक करेंगे तो ऊपर से तो गोल्डन कलर आ जाएगा लेकिन अंदर से chicken की बोटियाँ कच्ची रह जाएंगी। इसीलिए गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें ताकि chicken अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा कलर आया है chicken पे और ये अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम इसे प्लेट पे निकाल लेते हैं। तो ये हमारे सारे कबाब्स रेडी हो चुके हैं। अब रेडी करते हैं हम इसका चीज़ी सॉस और उसके लिए मैंने रखा है यहाँ पर एक पैन गरम करने के लिए और इसमें मैं ऐड करूँगी 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और साथ ही ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून बटर। मैंने यहाँ पर ऑयल और बटर दोनों हाफ हाफ यूज़ किया है, आप चाहें तो सिर्फ बटर या सिर्फ ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 2 टेबल स्पून मैदा और मैदा को 2 से 3 मिनट तक मैं भूनूंगी या फिर गोल्डन कलर आने तक इसे हमें भूनना है। तो देखिए मैदा का कलर चेंज हो चुका है और अच्छी तरह से भुन चुकी है ये। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दूध और 1 कप दूध ऐड करना है, लेकिन एक साथ नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा कर कर ऐड करना है। और इस टाइम पर गैस का फ्लेम हमें स्लो रखना है और इस बात का ध्यान रखना है कि मैदा में कोई भी लम्स ना रहने पाए। तो ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मैं ऐड करूँगी इसमें half teaspoon black pepper powder। अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। और मुझे थोड़ा सा सॉस गाढ़ा लग रहा था तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा दूध ऐड किया है। अगर आपको भी ऐसा लगे तो आप भी दूध ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मोज़रेला चीज़, तकरीबन half cup mozzarella cheese add करेंगे इसमें। और अब चीज़ को अच्छी तरह से सॉस में मिक्स करेंगे। और हाँ, इस टाइम पर भी आपको गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है। चीज़ के मेल्ट होने तक ही हमें इसे कुक करना है और उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और इस सॉस को इस तरह से रनी रखना है हमें। तो ये सॉस रेडी हो चुका है और हमारे chicken kabab भी रेडी हैं। तो आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो मैंने फिर से ग्रिल पैन रखा है गरम करने के लिए और मैं इसमें रख दूंगी ये हमारी बनी हुई कबाब स्टिक।
और जो चीज़ सॉस हमने बनाई थी वो हम इसके ऊपर अप्लाई कर देंगे इस तरह से, एक स्पून की हेल्प से इस तरह से आप उसे अप्लाई कर दें kabab पे। और अब हम इस पर ऐड करेंगे थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ ऊपर से और कुछ चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ऑर्गेनो। और अब इसे कवर करके चीज़ के मेल्ट होने तक इसे कुक करेंगे स्लो फ्लेम पर। तो देखें 2 से 3 मिनट में ही चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और ये माउथ वाटरिंग डिश रेडी है। तो आप इसे रेडी करिए इफ्तार टाइम के लिए और लोगों की वाहवाही लूटिए। और हाँ, मुझे कमेंट कर कर अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। तो फिर मुलाकात होगी इसी तरह की एक टेस्टी सी लजीज डिश के साथ। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।